Welcome friends, इस वीडियो में संविधान सभा के टॉप पंद्रह क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो आपके आगे आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। ये पॉलिटी का Part_3 है, Part_2 तक अपलोड कर दिया गया है, जो नहीं देखे जाकर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएंगे। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? मुंबई में, कोलकाता में, लाहौर में, दिल्ली में। तो संविधान सभा का जो प्रथम अधिवेशन था वो दिल्ली में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? दिल्ली में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जिन्हें भी आंसर पता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर को लिखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो किसने की थी? सच्चिदानंद सिन्हा ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कब किए थे? तो नौ दिसंबर, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, याद रखिएगा, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता सच्चिदानंद सिन्हा ने किए थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन बने थे? तो जो अस्थायी अध्यक्ष थे वो कौन बने थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कब बने थे? तो ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, ठीक है, ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। ये डेट भी याद रखना है क्योंकि आपसे एग्जाम में डेट भी पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो आपको याद रखना है बेनगल नरसिंह राव। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति को मसविदा समिति भी बोला जाता है, तो उसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट, संविधान सभा की प्रारूप या मसविदा समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो सात थी। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें सात सदस्य कौन-कौन थे इसे देख लीजिए। सबसे पहले डॉक्टर भीमराव जो अंबेडकर थे वो अध्यक्ष थे। एन गोपाल स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, कन्हैयालाल मणिकलाल मुंशी, सैयद मोहम्मद सादुल्लाह, एन माधवन राव जो बी एल मित्र के स्थान पर थे, उसके बाद डी पी खेतान, ठीक है। इतना आप लोगों को याद रखना है, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संविधान के प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा? तो किसने रखा था? संविधान के प्रारूप समिति के समक्ष जो है प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? तो जवाहरलाल नेहरू ने रखे थे। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। नेक्स्ट, संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिए गए हैं? तो किस आधार पर लिए गए हैं? सहमति और समायोजना के आधार पर। सहमति और समायोजना के आधार पर। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू जो हैं संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष थे। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान को अपनाया गया संविधान सभा द्वारा, गवर्नर जनरल के द्वारा, ब्रिटिश संसद के द्वारा, भारतीय संसद के द्वारा। तो आपको याद रखना है संविधान सभा के द्वारा जो है भारतीय संविधान को अपनाया गया था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा पारित किया गया था। कब पारित किया गया था? तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। ठीक है, 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संविधान निर्मात्री सभा में राष्ट्र ध्वज संबंधी तदर्थ समिति के अध्यक्ष कौन थे या अध्यक्ष थे? तो कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, के एम मुंशी थे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे, जवाहरलाल नेहरू थे। तो कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को अंगीकार किया। तो कब अंगीकार किया? तो आपको याद रखना है 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप से किस दिन पारित किया? अंतिम रूप से किस दिन पारित किया या किस दिन संविधान सभा ने संविधान को अंगीकृत किया? कभी-कभी आपसे अंगीकृत पूछता है तो आपको याद रखना है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है, इसमें अंगीकृत शब्द भी याद रखना है और अंतिम रूप से किस दिन पारित किया गया ये भी याद रखना है। आपसे दोनों शब्द पूछा जाता है फंसाने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट, संविधान सभा की कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया? तो आपको याद रखना है दो सौ चौरासी उपस्थित सदस्यों ने हस्ताक्षर किया था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। टोटल कितने सदस्य थे? दो सौ निन्यानवे।
लेकिन संविधान पर हस्ताक्षर दो सौ चौरासी सदस्यों ने किया था। कितने? दो सौ चौरासी सदस्यों ने किया था। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग पंद्रह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किए हैं। जो पंद्रह क्वेश्चन थे ये भारतीय संविधान सभा से संबंधित थे। इसके बाद भारतीय संविधान सभा से एक वीडियो और आएगा जिसमें करीब दस क्वेश्चन होंगे। उसके बाद संविधान सभा के चैप्टर समाप्त हो जाएगा। ठीक है, अगर वीडियो आपको देखने के बाद आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.